हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों मध्यप्रदेश के बुलेटिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये पढ़ो फिर किसी भी एग्जाम से लड़ो। आज इस बुलेटिन में हम लोग पढ़ने वाले हैं मध्यप्रदेश के संगीत कला से जुड़े वो महान हस्तियां जिन्होंने मध्यप्रदेश का देश और दुनिया में नाम रोशन किया है, उनके बारे में हम लोग जानेंगे, जानेंगे कि किस तरीके से वो व्यक्ति आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हमारे मध्यप्रदेश की सबसे चर्चित कलाकार जिनका नाम है लता मंगेशकर। तो लता मंगेशकर की हम लोग बात करेंगे, जानेंगे लता दीदी के बारे में, ये क्या खास रहा इनके बारे में। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे मात्र तेरह वर्ष की आयु में। दोस्तों ध्यान रखिए, जिस उम्र में बच्चा अच्छे से बोलना नहीं सीख पाता उस उम्र में इन्होंने बढ़िया तरीके से गाना गाने की शुरुआत कर दी थी। तेरह वर्ष की आयु से इन्होंने शुरुआत करी थी। कहां पे जन्मी? ये इंदौर में जन्मी भाई, ठीक है। और 6 फरवरी 2022 को ये हमको छोड़कर चली गई। ध्यान रखिएगा, 6 फरवरी 2022 को हमें छोड़कर, हमारे को छोड़कर चली गई है, मतलब इनका देहांत हो गया। और जन्मी थी इंदौर में उन्नीस सौ उनतीस में, ये याद रखिएगा। इसके बाद देखिए फिल्म फेयर अवार्ड मिला इन्हें छह टाइम, छह बार इन्हें फिल्म फेयर अवार्ड मिला। उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे और पद्म भूषण भी मिला इन्हें उन्नीस सौ उनहत्तर में। ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर में इन्हें पद्म विभूषण मिला। इसके बाद देखिए दो हज़ार एक में इन्हें भारत रत्न भी मिला। पद्म विभूषण उन्नीस सौ निन्यानवे में मिला। दादा साहब फाल्के अवार्ड इन्हें उन्नीस सौ नवासी में मिला। तो इतने सारे अवार्ड जिस महिला ने जीते उसका नाम था लता मंगेशकर। तो याद रखिएगा छत्तीस भाषाओं में लगभग तीस हजार से अधिक गाने गाए। छत्तीस भाषा में लगभग तीस हजार से ज्यादा बार गाने गाए इन्होंने, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, तो पद्म विभूषण इन्हें उन्नीस सौ निन्यानवे मिला था, दादा साहब फाल्के उन्नीस सौ नवासी में मिला था, ये याद रखना आप। पद्म भूषण की बात करें तो उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला था। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे तानसेन, रामतनु पांडे जी की बात करेंगे। कहते हैं दोस्तों जब तानसेन का जन्म हुआ बचपन में तुतलाते थे, पर एक इन्हें संत पीर फकीर बाबा मिले, उनने चमत्कार कर दिया और उस दिन से ये बहुत सुंदर गाना गाने लगे। पहले तो क्या करते थे, ये तुतलाते थे, मतलब सही से अपना नाम भी नहीं ले पाते थे। आइए इनके बारे में जानते हैं। ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के एक महान ज्ञाता थे। रीवा के राजा रामचंद्र व बादशाह अकबर के दरबार में थे। ध्यान रखिएगा, अकबर के पहले रीवा के राजा, रीवा के राजा ध्यान रखिएगा रामचंद्र के दरबार में गाते थे। फिर इसके बाद ये अकबर बादशाह के नवरत्नों में शामिल हुए। उन्हें सम्राट अकबर के नवरत्नों में भी गिना जाता है। इन्हें संगीत सम्राट की उपाधि धारण की, सॉरी इन्हें उपाधि दी गई थी। संगीत सम्राट की उपाधि किसे मिली थी?
तानसेन को, यानी कि रामतनु पांडे का। जन्म जो हुआ बेहट, बेहट ग्वालियर में जन्म हुआ, डाई उन पंद्रह सौ छियासी में आगरा में इनकी मृत्यु हुई, पर इनका जो मकबरा है वो ग्वालियर में बनाया गया, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, इनका जो सपोज थी उनका नाम था हुसैनी, और उनका जो म्यूजियम है वो कहां पर है? ग्वालियर में, ये मैं बता चुका हूं। इसके बाद बात करेंगे उस्ताद अलाउद्दीन खान। तो फोटो देखिए, ये है उस्ताद अलाउद्दीन खान, बहुत ही प्रसिद्ध, बहुप्रसिद्ध सरोद वादक हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है उस्ताद अलाउद्दीन खान के बारे में कि उस्ताद अलाउद्दीन खान किस पेशे से हैं, तो ये क्या करते हैं? सरोद वादक हैं, ध्यान रखिएगा। इसके बाद इन्हें सरोद सम्राट भी कहा गया। जिस <laughs> जिस प्रकार तानसेन को सम्राट, संगीत सम्राट कहा गया, उसी प्रकार सरोद सम्राट किसे कहा गया? उन्हें कहा गया उस्ताद अलाउद्दीन खान को। संगीत नाट्य अकादमी फेलोशिप ली इन्होंने उन्नीस सौ चौवन में, और पद्म भूषण मिला उन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में। उन्नीस सौ अंठानवे में पद्म भूषण की उपाधि मिला इनको। इनका जन्म 8 अक्टूबर अठारह सौ बासठ में त्रिपुरा या शिवपुरा में हुआ। ठीक है, करेंट इन बांग्लादेश में रहते थे ये। डाई इन सितंबर 1972 में, ठीक है, मैहर में इनकी डेथ हो गई, वर्क प्लेस इनका मैहर रहा। वैसे तो जन्म ये त्रिपुरा में थे, ठीक है, पर ये इनका पूरा कर्म भूमि जो जिसे कहा जाता है वो कहां पे थी? मैहर थी, सतना डिस्ट्रिक्ट में मैहर। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे और जानते हैं महान लोगों के बारे में। अजमत अली खान, देखिए ये है अजमत अली खान, ये है, ये भी सरोद वादक है। क्या है? सरोद वादक। तो अजदा, अजमत, अजमत, अमजद अली खान जो है वो सरोद वादक है। यूनेस्को पुरस्कार इन्हें मिला, कला रत्न पुरस्कार मिला, 1975 में पद्मश्री मिला, उन्नीस सौ नवासी में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला, उन्नीस सौ नवासी में तानसेन सम्मान मिला, उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्म भूषण मिला और 2001 में पद्म विभूषण मिला। इतने सारे पुरस्कार सुन के ही आप समझ सकते हैं क्या महान हस्ती रहे होंगे अजमत अली खान। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 9 अक्टूबर 1945 को इनका जन्म हुआ। एज इनकी 77 ईयर हो चुकी है। ग्वालियर में जन्मे हैं। इनका अगर सपोज की बात करें, शुभ लक्ष्मी भूरा खान इनकी सपोज है। इसके बाद अगर हम बात करें म्यूजिशियन इंस्ट्रूमेंट सरोद बजाते हैं, ठीक है, और हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूजिक से संबंध रखते हैं, इतना याद रखना। फिर बात करेंगे आमिर खान, उस्ताद आमिर खान की बात करेंगे, एक प्रसिद्ध शास्त्रीय संगीत गायक हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला, 1971 में पद्म भूषण मिला, इंदौर घराना के संस्थापक हैं। ये प्रश्न पूछा जाता है, ये है भैया आमिर खां, उस्ताद आमिर खां, जिनका संबंध इंदौर घराने से है, ये पूछा जाता है। ठीक है, इनका जन्म हुआ था इंदौर में 1912 में और मृत्यु हो गई कोलकाता 1974 में, 13 फरवरी 1974।
फिर बात करेंगे कुमार गंधर्व की। कुमार गंधर्व, इनका मूल नाम था शिवपुत्र सिद्धारमन कोमकाली। क्या नाम था इनका मूल नाम? शिवपुत्र सिद्धाराम कोमकाली था, पर इन्हें हम लोग क्या, किस नाम से जानते हैं? कुमार गंधर्व। इन्हें संगीत जगत का कबीर कहते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि संगीत जगत का कबीर किसे कहते हैं? कुमार गंधर्व को कहते हैं। कार्यस्थली इनकी बागली की पहाड़ी देवास रहा। 1977 में पद्म भूषण और 1980 में पद्म विभूषण इन्हें से नवाजा गया। इनका जन्म की बात करें 1924 में जन्मे और देवास में उनकी उन्नीस सौ बानवे में क्या हो गई? देहांत हो गया। ठीक है, ये इंडियन क्लासिकल म्यूजिक, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से संबंध रखते हैं और 1934 से उन्नीस सौ बानवे तक ये एक्टिव रहे। चलिए इसके बाद हम लोग अगले स्लाइड पे चलेंगे जहां देखेंगे और भी महान संगीतकारों के बारे में। उस्ताद हाफिज अली, ये देखिए इनका फोटो देखिए, ये है उस्ताद, फोटो से आपको ज्यादा थोड़ा सा याद रहेगा, ये है उस्ताद हाफिज अली। ठीक है, इनने 1960 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। ग्वालियर में इनका जन्म हुआ, मुंबई महाराष्ट्र में इनकी चौरासी में डेथ हो गई और हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूजिक से संबंध रखते हैं। ठीक है, तो ग्वालियर में जन्मे उस्ताद हाफिज अली। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करेंगे भैया राजा मूछ पूछ वाले, भैया राजा भैया पूछ वाले की बात करें, इनका मूल नाम बालकृष्ण आप्टेकर, स्टार वाला क्वेश्चन, बालकृष्ण आप्टेकर को राजा भैया पूछ वाले कहा जाता है। ठुमरी ध्रुपद के विशेषज्ञ माने जाते हैं, ठुमरी और ध्रुपद के विशेषज्ञ माने जाते हैं। इनकी रचनाएं तान मलिका व संगीत रोपासना बहुत फेमस है। इनके पूर्वजों को पूंछ नामक ग्राम की जागीर मिलने से इनके घर वाले पूंछ वाले के नाम से प्रसिद्ध हैं। ठीक है, इन्हें जागीर मिली थी कौन सी? पूंछ। पूंछ जो थी एक जागीर थी, ये इन्हें मिल गई थी। तो इसके बाद इनके जितने भी खानदान वानदान सब आए, सबने पूंछ वाला इनका सरनेम पड़ गया। इसके बाद देखिए कृष्ण राव पंडित, कृष्ण राव पंडित ख्याल गायकी के प्रसिद्ध हैं। ये जो गायकी है इनको ध्यान रखिएगा, एक ध्रुपद गायकी हमने देखा था, अब ये कौन सी ख्याल गायकी के प्रसिद्ध कौन है? कृष्ण राव पंडित। पुरस्कार देखिएगा, पद्म भूषण, संगीत नाटक अकादमी सम्मान, तानसेन सम्मान, संगीत के भीमाचार्य कहा जाता है इन्हें भीमाचार्य, आकाशवाणी सम्मान, शिखर सम्मान, गान महर्षि, भोपाल का सम्मान, स्वर विलास, इतने सारे भैया सम्मान मिले। जन्म हुआ इनका ग्वालियर। ग्वालियर हमारे मध्यप्रदेश की वो पावन धरती है जहां पर एक से बढ़कर एक उस्तादों का जन्म हुआ। ठीक है, ग्वालियर में इनकी 96 में डेथ भी हो गई उन्नीस सौ नवासी में। क्लियर है? कृष्णराव पंडित किस ख्याल से थे ये? ये थे ख्याल गायकी के प्रसिद्ध संगीतकार थे, गायक थे। आइए आगे बढ़ेंगे। पंडित कीर्ति राम, पंडित कार्तिक राम, सॉरी पंडित कार्तिक राम के बारे में जानेंगे। गम्मत के श्रेष्ठ कलाकार हैं, गम्मत के श्रेष्ठ कलाकार हैं। इन्हें गंजेपन नृत्य व बतासा नृत्य प्रसिद्ध है।
गजपन नृत्य और बतासा नृत्य ये बहुत ज़्यादा फ़ेमस है। गंजापन मैंने बोल दिया, गंजापन नहीं है, गजपन। क्या है? गजपन, ठीक है। गजपन नृत्य और बतासा नृत्य के लिए प्रसिद्ध है और गम्मत के लिए श्रेष्ठ कलाकार हैं। बिलासपुर में भैया इनका जन्म हुआ था कार, पंडित कार्तिक राम। अब देखिए बेगम असगरी बाई, बेगम असगरी भाई स्टूडेंट तो स्टूडेंट होते हैं यार, वो इतनी सारी चीज़ पढ़ाएँगे उस पर पकड़ेंगे नहीं, बोले सर आपने गलत पढ़ दिया। अरे ठीक है, बुलेटिन का मतलब है बुलेट की तरह जल्दी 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 बोल देना, तो थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि कम समय में ज्यादा कंटेंट देने का प्रयास किया जा रहा है कि आप 10 मिनट का वीडियो देखो और पूरे के पूरे कलाकारों के बारे में एक बार आपको याद हो जाए, एक बार रिवीजन और करेंगे हम लोग, ठीक है। तो पंडित कार्तिक राम की बात करें, गम्मत के श्रेष्ठ कलाकार हैं, गजपन और बतासा नृत्य के लिए फेमस है। बेगम असगरी बाई, बेगम असगरी बाई एक भारतीय ध्रुपद गायिका है, ध्रुपद गायिका है। पद्मश्री, तानसेन सम्मान, अकादमी सम्मान और शिखर सम्मान से इन्हें नवाजा गया। जन्म इनका बिजावर में हुआ 1918 में, 2006 में चली गई। ये हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूज़िक से संबंध रखती है। राहत इंदौरी को कौन नहीं जानता, सब लोग राहत इंदौरी को जानते हैं। ये एक प्रसिद्ध उर्दू शायर, गीतकार और चित्रकार थे, ठीक है। इंदौर में जन्म हुआ और अगस्त 2020 में हमें छोड़ के चले गए ये राहत इंदौरी, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे, चलिए बात नहीं करेंगे, खत्म हो गया। तो जितने भी महत्वपूर्ण संगीतकार थे मध्यप्रदेश के वो मैंने आपको बता दिया। एक बार वापस से बुलेट की तरह हम लोग फायर करेंगे। देखिए सबसे पहले बात करेंगे राहत इंदौरी, एक प्रसिद्ध उर्दू शायर, गीतकार और चित्रकार हैं। फिर बात करेंगे बेगम असगरी बाई, बेगम असगरी बाई को याद रखेंगे, ध्रुपद गायिका, ध्रुपद गायिका है ये, बिजावर में इनका जन्म हुआ। पंडित कार्तिक राम की बात करेंगे तो गम्मत के श्रेष्ठ कलाकार, प्रश्न पूछा जाएगा निम्नलिखित में से गम्मत के श्रेष्ठ कलाकार कौन है, तो बताइएगा पंडित कार्तिक राम जो है गम्मत के श्रेष्ठ कलाकार हैं। अगर पूछा जाए गजपन नृत्य और बतासा नृत्य के लिए कौन प्रसिद्ध हैं, तो बताइएगा पंडित कार्तिक राम जी फेमस हैं। उस्ताद हाफिज अली की बात की जाएगी, ग्वालियर में जन्मे, हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूजिक से इनका संबंध है। कला के क्षेत्र में सन 1960 में पद्म भूषण से सम्मानित हुए। राजा भैया पूछ वाले का वास्तविक नाम क्या है ये पूछा जाएगा तो मूल नाम बालकृष्ण आपटेकर है, पर इनके पूर्वजों को पूछ एक जागीर मिली थी, उसके बाद इनके नाम के आगे पूछ लग गई। ठुमरी और ध्रुपद के विशेषज्ञ माने जाते हैं, ठुमरी नृत्य और विशेषज्ञ ध्रुपद के विशेषज्ञ माने जाते हैं। इनकी रचनाएँ तान मालिका बस संगीत, संगीतोपासना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद कृष्ण राव पंडित की बात करें, ये ख्याल गायकी के प्रसिद्ध है भाई। ख्याल गायक की अलग अलग, अरे जैसे हम लोग कहते हैं ना अभी भाई हनी सिंह वाले गाने हैं, कुमार कुमार विश्वास वाले गाने हैं, वो उनकी कविता है, या इसके बाद हम लोग बहुत सारे अलग अलग गाने, अलग अलग जो गायक होते हैं अलग अलग प्रकार के गाने गाते हैं, आजकल नहीं गाते, कोई रैप गाता है, कोई ये गाता है, कोई वो गाता है। ऐसे ही गायकी भी अलग अलग प्रकार की होती, ख्याली, ध्रुपद, अलग अलग राजा, जैसे ध्रुपद जो है वो मानसिंह जो राजा था, मानसिंह ने ध्रुपद नाम की ख्याली चला दी थी, ठीक है। तो अलग अलग राजा अलग अलग प्रकार से गाते थे, उनको एक नाम देते थे, ये वही है। तो यहाँ पे देखिएगा ख्याली गायकी, कृष्ण राव पंडित जो है ख्याली गायकी के लिए प्रसिद्ध है। पद्म भूषण, संगीत नाटक, दुनिया भर के इनको पुरस्कार मिले, ये आप लोग देख लीजिए। फिर अजमत अली खान का संबंध सरोद वादक है भैया। अजमत अली खान, अजमत अली खान क्या है? अजमत अली खान जो है प्रसिद्ध सरोद वादक है। यूनेस्को पुरस्कार, कला रत्न पुरस्कार, पद्म श्री, संगीत नाटक अकादमी, तानसेन सम्मान, पद्म भूषण, पद्म विभूषण सब कुछ मिला। मध्यप्रदेश के ग्वालियर में जन्मे। आमिर खान इंदौर में जन्मे, कोलकाता में देहांत हो गया। शास्त्रीय संगीत गायक हैं, नाट्य अकादमी पुरस्कार इन्हें मिला और इंदौर घराने के संस्थापक हैं। इंदौर घराने के संस्थापक हैं, ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है। कुमार गंधर्व का वास्तविक नाम शिवपुत्र सिद्धारमन कोमकाली था। इन्हें संगीत जगत का कबीर कहा जाता है। बागली की पहाड़ी देवास में इनकी कार्यस्थली रही। लता मंगेशकर की बात करें तो तेरह वर्ष की आयु में गाना प्रारंभ किया, छत्तीस भाषाओं में तीस हजार से अधिक गाने दिए और 1974 में सर्वाधिक गाने गाने का इन्हें गिनीज बुक अवार्ड में दर्ज मिला। ठीक है, सब अवार्ड है जितने भी। दादा साहब फाल्के अवार्ड तो भैया इन्हें छह बार, फिल्म फेयर अवार्ड छह बार मिल गया, दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, भारत रत्न मिला, सब कुछ मिला भैया। का तानसेन राम तनु पांडे की बात करें, ग्वालियर में जन्म हुए, आगरा में मरे और ग्वालियर में इनको दफनाया गया। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के महान ज्ञाता हैं। रीवा के राजा रामचंद्र व बादशाह अकबर के दरबार में थे, अकबर के नौ रत्नों में शामिल थे, संगीत सम्राट की उपाधि मिली। अब बात करेंगे उस्ताद अलाउद्दीन खान, एक प्रसिद्ध सरोद वादक हैं। इन्हें सरोद सम्राट कहा जाता है। संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप इन्हें उन्नीस सौ चौवन में मिली, पद्म भूषण उन्नीस सौ अट्ठावन में मिला। बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्क प्लेस इनका रहा मैहर। उम्मीद करता हूं दोस्तों मध्यप्रदेश के इंपॉर्टेंट संगीतकार आपको दिमाग में रहेंगे। इनके बारे में एक बार और पढ़ना, पीडीएफ को एक बार एक दो बार पढ़ लेना, कम से कम आपको ये कंटेंट याद रहेगा और यही आता है, ये महत्वपूर्ण है, सबसे महत्वपूर्ण मैंने आप लोगों को बता दिया। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दे, जिससे कल जो बुलेटिन मिलेगा आपको उसमें एक नया टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, नया मध्यप्रदेश को अलग तरीके से जानेंगे। किस तरीके की क्लास आपको लगी फीडबैक कमेंट में जरूर देना, और अगर आप भी चाहते हैं कि इस प्रकार की डेली क्लास लगे तो कमेंट में जरूर करना, क्योंकि आपका प्यार बना रहेगा तभी ये क्लास कंटिन्यू रह पाएगी। जब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.